सबसे पहले मेरे पास आता है वो आता है तो सबसे पहले मेरे पास आता है वो आता है यह बहुत मतलब तॉप पे अभी चल रहा है इसलिए मैं इसको फिर्ट में इंक्लूट किया यह भी बहुत अच्छा फ्रेमवक के मतलब बहुत सारी इसमें बिल्ट इन होती है जैसे ऑथेंटिकेशन वगेरा और सेक्यूरिटी व इसलिए बहुत ऊपर कियो और इस समय जैंगो जा रहा है तो फ़र्ड जो मेरी लेस्ट में वह जैंगो पहला मैंने रियेक्ट के कुछ कुछ अलग फंक्षिन वह सेपरेट वीडियो में अगर आप चाहते हो तो मैं सेपरेट वीडियो में सबके थोड़े थोड़े रिव् Ruby on Rails Ruby on Rails इतना famous नहीं है पर बहुत अच्छा framework है मतलब जो प्रोफेशनल काम करते हैं वह इसको ज्यादा यूज करते हैं ठीक तो यह भी आप देख सकते हो और फिफ्ट मेरे पास web development framework आता है लार्वेल लार्वेल भी आपने लोगों में से बहुत से लोगों ने नहीं सुना होगा पर चप की चल रहे हैं उसको मैं is pink कर रहा हूं की इसमें top मतलब ज्यूंद यूज कर रही है जो व्यलफिंग कर रहे हैं वह फ्ली नहीं उडबाटेंस्थ और फिफ्वेल्प्रेंट कर रहा हूं एक्सप्रेस भी बहुत लोगों हो Lao T पर भी बहुत काम चल रहा है ठीक है तो इसमें भी यह मेरा 7 पर आता है इसको मैंने 7 पर रखा एट बन जो मेरा आता है asp.net asp.net भी बहुत famous framework है बहुत दिनों से चला आ रहा है मतलब web development framework के लिए तो आप यह भी asp.net भी use कर सकते हैं intent है जो मेरा फ्लास्क ठीक है फ्लास्क भाई python के अंदर web development framework में आते है लास्क मैंने इस प्लेस को इंक्लूट किया क्योंकि देखो फ्लास्क मैंने भी use करी है मेरे को भी थोड़ा मुथ आता है तो फ्लास्क जब ही मतलब मैं तब recommend करूंग तब यूज करो जैसे आपको की एक आद दो function चलाने हो कि मेरे URL के बाद यह function चल जा और यह मतलब चोटे website चोटे काम करने तो फ्लास्क बहुत optimal वे में आपको फ्लास्क काम करके दे देता है ठीक और स्टेटिक पेज बगेर के handling फ्लास्क में मेरे को ऐसा लगते की जादा अच्छी से होती है ऐसा मेरे experience है तो top 10 पर यह मेरा अच्छी काम करते हैं वीडियो हेलफुल लगे तो लाइक और सबस्क्राइब और बस आच की वीडियो पर यहीं खतम करते हैं have a good day and good bye